वर्णन कर दिया गया है, बताया गया कि वर्ण व्यवस्था ये सब कुछ त्रेता में बनकर के तैयार हुआ था। देवराज इंद्र ने यज्ञ किया था। श्री मनुजी महाराज ने यह बड़ी अद्भुत व्यवस्था बनाई। चारों वर्णों की उत्पत्ति, उसके कार्य, ये सब बता दिया गया है। त्रेता में भी लोग फलों के ऊपर ज़्यादा जीते थे, उपवास बहुत करते थे, भारी उपवास करते थे। त्रेता में यह स्थिति थी। गड़बड़ घोटाला तो द्वापर से आरंभ हुआ। त्रेता तक वातावरण बहुत बढ़िया था। ये दुनिया भर के अपराध द्वापर में, क्योंकि धर्म के दोनों पाम टूट ही गए थे। द्वापर में तो धर्म दो ही चरण पर रह गया था बस, एक यज्ञ का था और एक दान का था। सत्य पवित्रता के चरण टूट चुके थे। धर्म सिर्फ दो पांवों के ऊपर खड़ा रह गया द्वापर में। चतुर्युगों का वर्णन किया जा रहा है। क्या सुंदर बात लिखी है, कहा है कि आज भी यदि व्यक्ति यज्ञ का सहारा ले ले तो वह धर्म को चारों चरणों पर खड़ा देख सकता है। पूरी सृष्टि को चलाने के लिए यज्ञ एक रीढ़ की हड्डी है और मैंने इसके ऊपर बहुत जोर दिया है, जब तक रहूंगा तब तक जोर देता रहूंगा। यज्ञ पूरी समष्टि का कल्याण करता है। प्रकृति में ऑक्सीजन की कमी नहीं आएगी यदि यज्ञ होता रहेगा। यज्ञ होगा तो वर्षा होगी, और वर्षा होगी तो पेड़ नहीं लगाओगे तो भी लग जाएंगे। आज वृक्ष सूख रहा है, वन सूख रहे हैं, गर्मियों में वनों में जंगलों में आगें लग जाती हैं, पानी नहीं गिर रहा, सूखा पड़ रहा है, गिर रहा है तो इतना गिर रहा है कि वहां पर बाढ़ें आ रही हैं, नहीं तो बिल्कुल। अब इस समय कितनी गर्मी है, 15 जून से वर्षा शुरू हो जानी चाहिए, लेकिन आज तो 9 है कि 10 है, हाँ? 10 जुलाई हो गई है, अभी तक पानी नहीं गिर रहा है। त्राय त्राय मची है, जीव व्याकुल है, बड़ा परेशान है, बड़ी दिक्कत है। ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है, सत्य यही है, यज्ञ का बहुत अभाव हुआ है। पहले के जितने राजा महाराजा लोग थे वो यज्ञ कराते थे, आज के राजा लोग नहीं कराते। आज की राजनीति में पता नहीं धर्म कहाँ जा रहा है, कहाँ चला गया है, पता नहीं क्या हो रहा है।
प्राचीन राजाओं को आप देखिए, आप युधिष्ठिर के यज्ञ देखिए, प्रभु श्री कृष्ण ने 7 यज्ञ इतने बड़े कराए, धरती पर जितना बड़ा कृष्ण का सोम यज्ञ हुआ उससे ना पहले इतना बड़ा हुआ और बाद का तो पता नहीं है। भगवान श्री कृष्ण ने सोम यज्ञ कराया श्री द्वारका जी में। प्रभु श्री राम जी का अश्वमेध यज्ञ बड़ा अद्भुत यज्ञ हुआ था। राज राज बहन बैठे आप, यहीं बैठ जाओ। यज्ञ के द्वारा ये लोग टिके हुए हैं। यज्ञ का धुआं बहुत प्रभावशाली है और मैं बहुत लंबे समय से यज्ञ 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 चिल्ला रहा हूं, यहां तक कि हवन कुंड भी आपके घर तक भेजे, बहुत हवन कुंड आपके घर तक भेजे। मुझे क्या अटकी पड़ी थी कि मैं तुम्हारे घर हवन कुंड भेजता? कैसे भी ये सोचकर आप वैसे तो जाते नहीं हवन कुंड खरीदने को बाजार से, तो सरमी शोधा हवन कुंड घर में आ गया है तो शायद आप आहुतियां डालना शुरू कर दें। अब पता नहीं कि आप उस हवन कुंड को उसके प्रयोग में ले भी रहे हैं, उसमें गेहूं जौ भर के रख दिए हवन कुंड में। यज्ञ में विश्वास रखिए, कुछ ही दिन करके देख लें आप, ज्यादा नहीं। मेरे निवेदन पर कल से नवरात्रा शुरू हो रहा है, 9 दिन यज्ञ कर लें। लगता कितना है उसमें, थोड़ा चावल ले लें, तिल ले लें, तिल का आधा चावल, चावल का आधा जौ, जौ का आधा कुछ गुड़ बूरा वगैरह ले लीजिए मीठा, और ये जितना है उतनी हवन सामग्री वो बाजार में मिल जाती है। फिर उसमें कुछ घी डाल लें, कुछ पंचमेवा डाल लें। नवरात्रा का यज्ञ है, इसमें गिद्दी के टुकड़े जरूर डालें, लक्ष्मी वर्धक है, उम्र बढ़ाने वाला है। छोटा छोटा उसको गिद्दी ही बोलते हैं, क्या बोलते हैं आपके यहाँ? नारियल का जो अंदर का खोपरा, उसके छोटे छोटे टुकड़े उसमें डालिए, कपूर और उसमें मिला लें। माँ का यज्ञ है, कमलगट्टा डाल लें, लक्ष्मी वर्धक है ये। बेलगिरी डाल लें, बहुत ज़्यादा प्रभावशाली है, ये गरीबी का नाश करता है, बेलगिरी इतना प्रभाव है। आप लिखेंगे नहीं और बाद में सब भूल जाएंगे आप, लिख लो। सामग्री बनाएं, हवन कुंड रख लें, पूर्व की तरफ मुंह हो यज्ञ करते समय आहुति डालिए। नवाहन मंत्र से ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चै, इससे आहुति डालें। घर में कोई रुग्ण है तो दुर्गा सप्तशती में रोगान शेषान पहंस तुष्टा रुष्टा तो कामान सकलान भीष्टान त्वामास तामनान विपन्य राणाम त्वामास तामयाश्रिताम प्रयांते, ऐसे आहुति डाले। सर्व मंगल मंगल्ये शिवे सर्वार्थ साधके। ये तो रामायण की चौपाई मंगल भवन अमंगल हारी की तरह है ये, इससे भी आप डाल सकते हैं, आप कीजिएगा।